दोस्तों बाल जड़ने का एक असरदार घरेलू उपचार नारियल के तेल और लहसुन के कॉंबिनेशन से होता है आईए देखते हैं बाल जड़ने से रोकने के लिए नारियल के तेल और लहसुन के कॉंबिनेशन को कैसे यूज किया जाए इसके लिए आपको एक बरतन में 50 ml नारियल का तेल ले लेना है अब नारियल के इस तेल में आपको लहसुन मिलाना है आप लहसुन की 8 कलिया निकाल कर छील लीजिए छीलने के बाद आप इनको पीस कर पेस्ट बना लीजिए मिक्सी में लहसुन की कलियां आसानी से पेश जाएंगी या आप इसे खरल में भी पीश सकते हैं इनको पीश कर आप नारियल के तेल में डाल लीजिए अब इसे आपको गरम करना है इसे आप कम आज पर गरम कीजिए थोड़ी देर में आप देखेंगे कि लहसुन के पेस्ट का रंग बदलने लगेगा जब लहसुन के पेस्ट का रंग गहरब भूरा हो जाए तब आप गैस बंद कर दीजिए और तेल को अपने आप ठंडा होने दीजिए जब तेल ठंडा हो जाए तो इसे एक साफ सूती कपड़े से छान लीजिए अब आपको इस छनुवे नारियल के तेल को यूज करना है लहसुन वाले नारियल के इस तेल से बालों की जड़ों में आपको हलके हातों से मालिश करनी है मालिश करने के बाद आदे गंटे के लिए इसे बालों में लगा रहने देना है और फिर साधा पानी उसे दो लेना है इस रेमेडी को आपको हफते में दो बार यूज करना है ऐसा आपको हर हफते करना है इस remedy को यूज़ करते ही बालों में मजबूती आने लगती है दो से तीन बार के यूज़ से ही बालों का जढ़ना काफी हद तक कम हो जाता है आप इसे लगतार कुछ हफतों तक यूज़ कीजिए और आप देखेंगे कि आपके बाल जढ़ने पूरी तरह बंद हो जाएंगे इस तेल को यूज़ करते समय ये ध्यान रखें कि अगर आपके स्किन सेंसिटिव है तो लहसुन के कारण थोड़ी जलन महसूस हो सकती है इसलिए सेंसिटिव स्किन वाले लोग ये रेमेडी यूज़ नहीं करें आप इस तेल को ज़्यादा मातर में बनाना चाहें तो इसी रेशो में नारियल तेल और लहसुन का पेस्ट दुगनी तिगनी मातरा में लेकर बना सकते हैं